हाय व्यूअर्स, Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे सिर्फ 10 मिनट में चटपटी और मसालेदार मिर्ची की सब्जी। रेसिपी आसान और स्वाद ऐसा कि बार-बार बनाने को दिल चाहे। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। मिर्ची की सब्जी बनाने के लिए हमने ली है 250 ग्राम हरी मिर्च। इन हरी मिर्च को हम पहले कट कर लेते हैं। ये देखिए, हमने जो हरी मिर्च ली है उसको हमने सेंटर में से कट करने के बाद इस साइज़ के पीस कर लिए हैं। अब हम एक पैन में ऐड करेंगे 3 टेबलस्पून तेल और तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल अच्छी तरह गर्म हो जाए इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई टीस्पून जीरा, एक चौथाई टीस्पून सौंफ और ऐड करेंगे एक चौथाई टीस्पून कलौंजी। देखिए, हमने यहाँ पर सौंफ का इस्तेमाल किया है। अगर आपको सौंफ पाउडर इस्तेमाल करना हो तो इस स्टेज पर आप सौंफ को स्किप करके सूखे मसालों के साथ एक टीस्पून जितना सौंफ पाउडर ऐड कर सकते हैं। कुछ सेकंड तक हमने इनको तेल में सोटे कर लिया। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हरी मिर्च और हाई फ्लेम पर मिर्ची को हम तेल में कुछ देर तक फ्राई कर लेंगे। देखिए, हमने मिर्ची के बीज नहीं निकाले हैं। आप मिर्ची के बीज निकाल कर भी उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दो मिनट तक हमने मिर्ची को हाई फ्लेम पर अच्छे से फ्राई कर लिया है। आप देख सकते हैं कि मिर्ची जो है वो थोड़ी सी सॉफ्ट होने लगी है। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे एक टीस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट। साथ ही में हम इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो सूखे मसालों में ऐड करेंगे एक टीस्पून धनिया पाउडर, एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर। देखिए, अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी पसंद हो तो आप इस स्टेज पर एक चौथाई टीस्पून लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने उसे स्किप किया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। हम ऐड कर रहे हैं हाफ टी स्पून नमक। सारे मसाले ऐड करने के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और मिर्ची को इन मसालों के साथ लो फ्लेम पर कुछ देर तक भूनेंगे। देखिए, मैंने आपको पहले भी बताया था कि अगर आप इसमें सौंफ इस्तेमाल ना करना चाहो और सौंफ पाउडर का इस्तेमाल करना चाहते हो तो सूखे मसालों के साथ इस स्टेज पर आप एक टीस्पून सौंफ पाउडर भी ऐड कर सकते हो। ये देखिए, मसालों के साथ हमने मिर्ची को दो मिनट तक लो फ्लेम पर अच्छे से भून लिया। अब हम इसमें दही ऐड करेंगे। तो चार टेबलस्पून जितनी दही ऐड कर देंगे इसमें।
अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ ही में हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। देखिए, पानी यहाँ पर ऐड करना बिल्कुल ऑप्शनल है। सिर्फ दही ऐड करने के बाद आप इसे पका सकते हैं बगैर पानी ऐड किए भी, लेकिन हम इसमें सिर्फ दो टेबलस्पून जितना पानी ऐड करेंगे और इसे ढक कर लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए और पकाएंगे। तो हमने इसे ढक कर लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए और पका लिया। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो मिर्ची की सब्ज़ी है वो बनकर बिल्कुल तैयार है। अब गैस की फ्लेम को ऑफ करके सर्व कर लेंगे इस मज़ेदार सी सब्ज़ी को। देखा कितनी चटपटी मसालेदार मिर्ची की सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई, वो भी सिर्फ 10 मिनट में बगैर किसी मेहनत के। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।